Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं फिर एक नई जानकारी भरी वीडियो के साथ आपके पास आ गया हूं, जिसमें मैं आज आपको बताने वाला हूं कि हमें कैसे अपना Axis Bank credit card की स्टेटमेंट मंथली अपने ईमेल आईडी पे मंगवानी है। दोस्तों, ये बहुत से लोग एक्टिवेट नहीं करके रखते हैं, इसे कैसे करना है इसके ऊपर पूरी जानकारी लेके आ गया हूं, जिससे आपका जो monthly statement है आपके मेल आईडी पे रिसीव हो। तो इस जानकारी के लिए हमारे वीडियो से जुड़े रहिए। नए हैं तो हमारे चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि इस प्रकार की जानकारी भरी वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं।
तो दोस्तों, अपने क्रेडिट कार्ड की monthly statement अपनी ईमेल आईडी पर रिसीव करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल पर Axis Bank सर्च कर लेना है। जैसे मैंने यहाँ पे सर्च करा Axis Bank net banking, मेरा फर्स्ट ऑप्शन ही इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के लिए आ जाता है, जिस पर मुझे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे खुल जाती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। इसमें आप राइट साइड देखेंगे लॉगिन का हमें एक ऑप्शन आ रहा है। लॉगिन वाले ऑप्शन पर जब हम जाते हैं तो पर्सनल के बगल में लॉगिन का एक हमारा जो ऑप्शन आ रहा है, इंटरनेट बैंकिंग पर्सनल लॉगिन, उसी वाला ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है लॉगिन वाले पे। जैसे हम क्लिक करते हैं हमारे सामने इंटरफेस ओपन हो जाता है, जहाँ पे हम अपना कस्टमर आईडी या यूजर आईडी, लॉगिन आईडी किसी के भी थ्रू हम यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपको नहीं मालूम है तो उसके कैसे रजिस्ट्रेशन करना है तो उसके ऊपर मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो बना रखी है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पर मैंने आईडी पासवर्ड डालने के बाद नीचे लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाते हैं। लॉगिन होने के बाद आप देखेंगे आपका यहाँ पे सक्सेसफुली लॉगिन होने के बाद आपके डैशबोर्ड पे आपको ओपन होता है, जहाँ पे आप अपनी प्रोफाइल देख सकते हैं। जो भी आपका डिटेल्स है सारा आपको यहाँ पे शो कर जाता है। आज हम अपने कार्ड पे स्टेटमेंट मंगवाने के लिए कर रहे हैं, तो आपको लेफ्ट हैंड पे जो फिफ्थ टू सिक्स ऑप्शन है कार्ड, उस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके जो भी कार्ड्स होते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड आपको यहाँ पे शो कर जाते हैं। तो हम क्रेडिट कार्ड के रिगार्डिंग अपनी स्टेटमेंट जनरेट करना चाहते हैं अपने मेल आईडी के लिए, तो उस वाले ऑप्शन पर हम क्लिक कर लेते हैं क्रेडिट कार्ड वाले ऑप्शन पर। जैसे हम क्रेडिट कार्ड पर क्लिक करते हैं तो क्रेडिट कार्ड का जो भी कार्ड कंट्रोल जो चीज़ें होती हैं उसकी सेटिंग्स आपको यहाँ पे आपके सामने ओपन हो जाती है, जहाँ पे आप अपना कार्ड्स देख सकते हैं, क्या ओवर ड्यू है, क्या चीज़ है। अगर आपको कुछ भी कार्ड्स में चेंजेस करने हैं, पिन चेंज करना है, लिमिट्स चेंज करनी है, तो आप सारी चीज़ें यहाँ से कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कार्ड यहाँ जो कंट्रोल सेंटर है, जो आपको यहाँ आप देख पा रहे हैं लेफ्ट साइड में कंट्रोल सेंटर वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपके सामने आता है एक्टिवेट ई स्टेटमेंट, जिस पे मेरा कर्सर रुका हुआ है, आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपकी जो मेरी मेल आईडी रजिस्टर्ड होती है आपको यहाँ पे शो कर जाती है। और उसके बाद आपके नीचे यहाँ पे I agree to, ये आपको एक टर्म एंड कंडीशन वाला ऑप्शन होता है, जो I agree पे आपको क्लिक कर लेना होता है बॉक्स में। क्लिक करने के बाद आप नीचे देखेंगे एक्टिवेट का हमें सामने ऑप्शन आ जाता है, जिस पे हमें क्लिक कर लेना होता है। जैसे आप एक्टिवेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी रिसीव हो जाता है, जो ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना होता है। दोस्तों, किसी कारणवश मैं यहाँ पे ओटीपी नहीं एंटर कर पाया, तो आप अपना ओटीपी यहाँ पे एंटर करके अपना वेरीफाई कर लेंगे और आप सक्सेसफुली अब फिर आपका मंथली जो भी स्टेटमेंट आपका होगा वो आपके मेल आईडी पर आपको रिसीव हो जाएगा और आप टाइम टू टाइम अपडेट रहेंगे। दोस्तों, मैंने आपको इसके ऊपर पूरी जानकारी दे दी है कि हमें कैसे अपना स्टेटमेंट अपनी मेल आईडी पर रिसीव करना है। आपको जानकारी के लिए बता दूं, इसी ऑप्शन में कंट्रोल सेंटर में ही आपको अगर अपनी लिमिट्स भी चेंज करनी है तो आप वो भी ऑप्शन इसी में आता है। बहुत सारे ऑप्शन है इसमें, आप अपना आराम से इसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको स्टेटमेंट कैसे मंगवाना है इसके ऊपर पूरी जानकारी दे दी है। ये जानकारी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर इस जानकारी से आपको थोड़ी सी मदद मिली हो तो हमारे चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि इस प्रकार की जानकारी भरे वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद।